So hello good morning everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी अच्छा हूं। तो आप लोग देख पा रहे होंगे मैं आज ना व्लॉग थोड़ा अजीब तरीके से स्टार्ट कर रहा हूं, यानी कि आज मैं लाइब्रेरी में था तो लाइब्रेरी में ही स्टार्ट कर दिया है मैंने सुबह सुबह, यानी कि बाहर का कुछ भी आउटडोर नहीं दिखाया है, ठीक है। तो आज आपके जो कमेंट आ रहे थे उनके बारे में कुछ मुझे डिस्कस करना है, ठीक है। सबसे जो मेन कमेंट था उसके बारे में भी डिस्कस करूंगा, तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, और कमेंट में जो भी अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, अगर कुछ भी पूछना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो, ठीक है। तो आप लोग देखिए क्या है कि आपके बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, वैसे तो हर किसी का जवाब नहीं देता हूँ मैं क्योंकि मेरे पास खुद टाइम नहीं होता है, ठीक है, तो नहीं दे पाता हूँ। तो सबसे पहले तो न्यूज़पेपर कंप्लीट करते हैं, then आप सभी से बात भी करते हैं। तो देखिए क्या है कि न्यूज़पेपर कंप्लीट कर रहा हूँ, लेकिन इसके साथ साथ मैं आपसे बात भी कर ले रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि आप लोग कमेंट करते हैं, मैं उसका जवाब नहीं दे पाता हूँ, इसके लिए बहुत मतलब बोल सकते हैं माफ़ी चाहता हूँ मैं, सॉरी इसके लिए। और क्योंकि हर किसी का अगर एक बार रिप्लाई दूंगा मैं तो मेरे पास नहीं हो सकता, ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो इसी वीडियो में आप सभी को बता रहा हूँ, बहुत सारे क्वेश्चन लोग पूछते हैं कि आपका ऑप्शनल क्या है, तो मेरा ऑप्शनल पी एस I R है। कहाँ से ग्रेजुएशन कर रहे हो, तो मैं ग्रेजुएशन दिल्ली यूनिवर्सिटी से कर रहा हूँ, ठीक है। दूसरी बात, आप लोग पूछते हैं कि क्या ग्रेजुएशन के साथ यूपीएससी कर सकते हैं, यूपीएससी की तैयारी, हाँ बिल्कुल कर सकते हो आप, ठीक है, मैं कर रहा हूँ, उसी प्रकार से आप भी कर सकते हो। Then आप लोग पूछ रहे थे कि क्या लास्ट सेमेस्टर में या फिर लास्ट ईयर में क्या यूपीएससी का एग्जाम दे सकते हैं, हाँ बिल्कुल दे सकते हो आप, ठीक है। लेकिन आपका रिजल्ट डेप भरने से पहले पहले आ जाना चाहिए, क्योंकि जब डेप भरते हो उस टाइम पर सारी आपको डिटेल्स भरनी होती हैं, ठीक है। प्रीलिम्स आप ऐसे ही दे सकते हो, और आपकी ट्वेंटी वन ईयर कंप्लीट हो जानी चाहिए एक अगस्त से पहले पहले, ठीक है, तो आप उस साल एग्जाम दे सकते हो। अगर एक अगस्त से पहले आपकी अगर एज नहीं होती है कंप्लीट तो फिर आप नहीं दे सकते हो, ठीक है। तो आपकी एक अगस्त से पहले पहले ट्वेंटी वन ईयर हो जानी चाहिए, चाहे प्रीलिम्स आप पहले दे दो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि प्रीलिम्स जून में हो जाता है, ठीक है। लेकिन आपका जो एज है आपकी वो ट्वेंटी मतलब ट्वेंटी वन जो है आपकी एक अगस्त को हो जानी चाहिए, ठीक है, ये कंपलसरी होती है। Then आप सभी को बताऊंगी, आप सभी को बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं मोटिवेशन से रिलेटेड कि मोटिवेशन कैसे लें या फिर इतनी कंटिन्यू स्टडी कैसे करें। तो देखिए क्या है कि स्लॉट बांट लो, फोर्टी फाइव मिनट के फोर्टी फाइव मिनट के स्लॉट बनाओ, ठीक है, और फिफ्टीन मिनट का रेस्ट लो पर फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव मिनट पे, यानी एक घंटे के अंदर पंद्रह मिनट रेस्ट लेना है और उसके बाद फिर पैंतालीस मिनट आपको स्टडी करनी है, ठीक है। ऐसे करोगे तो फिर अच्छा हो जाएगा। तो डेली के टारगेट बना के चलो जिससे आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, यानी कि डेली के टारगेट जब कंप्लीट होंगे तो आपको मोटिवेशन जो है वो भी अंदर से आएगी, यानी एक्सटर्नल मोटिवेशन जो होती है वो काम नहीं करती है। लेकिन अगर आप डेली के टारगेट बना रहे हो, डेली डेली टारगेट को कंप्लीट कर रहे हो, तो आपको बहुत अंदर से खुशी होगी और प्राउड महसूस होगा अपने ऊपर, और इसके साथ साथ आपको जो है मतलब पढ़ने में अच्छा मन लगेगा, ठीक है। साथ साथ में कुछ खाओ पियो थोड़ा थोड़ा, ठीक है, तो सब कुछ होता है, then आप सभी समझ सकते हो। क्योंकि क्या है कि ये सब जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट करता है। छोटी छोटी आपकी जो काम होते हैं, छोटे छोटे वर्क होते हैं, वो ही आपको जो है मतलब आगे ले जाने की कोशिश करते हैं और आगे ले जाने की बहुत ज़्यादा दम लगा देते हैं, ठीक है। और जब स्टडी करो तो उसको जो है इंजॉयबल बनाओ, क्योंकि आप जब भी पढ़ाई करते हो तो आपको देखा होगा आपने कि आपको कहीं भी अगर मन लगता है, अगर आप कहीं भी अगर कंफर्टेबल महसूस करते हो तो वो एक ऐसी चीज़ होती है जहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा लगता है, ठीक है। वहीं अगर स्टडी को अगर ऐसे करोगे एंजॉय करके थोड़ा, तो सब कुछ अच्छा होगा और then आपको स्टडी में मन लगेगा, ठीक है।
तो फ्रेंड्स ये बुक है the secret code of UPSC toppers, जो कि ये बुक आपकी यूपीएससी की तैयारी में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। वहीं अगर बात करें तो यूपीएससी को किस प्रकार से क्रैक करें, ऐसी तो बहुत सारी बुक्स है, ठीक है, लेकिन ये बुक इस पर बात नहीं करेगी। ये बुक बात करेगी यूपीएससी के सिलेबस पर और एक यूपीएससी टॉपर का माइंड किस प्रकार का होता है या उसके माइंड के तौर तरीके पर बात करने वाली है। और वहीं इस बुक से आप सभी को सीखने को मिलेगा कि यूपीएससी की टॉपर्स की तरह कैसे सोचना होता है, कैसे बिहेव करना है और कैसे कंसिस्टेंटली हाई लेवल पर परफॉर्म करना है, जो, जो कि छोटी-छोटी आदतें एक एस्पिरेंट को टॉपर बनाती हैं। हर यूपीएससी एस्पिरेंट अपनी प्रिपरेशन के दौरान काफ़ी अच्छे से मेहनत करता है और स्ट्रेटजी के साथ करता है, लेकिन कुछ ही यूपीएससी एस्पिरेंट ही क्यों टॉपर बनते हैं, तो उसका जवाब जो है आपकी इसी बुक के अंदर मिलने वाला है। और ये book the secret code of UPSC toppers Avinash sir ने हंड्रेड्स ऑफ यूपीएससी टॉपर्स का इंटरव्यू लेकर ये बुक उन लोगों के लिए बनाई है जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं। और यूपीएससी तैयारी के साथ साथ आप लोगों को ये बुक यूपीएससी के एक टॉपर की तरह रहने और सोचने का तरीका सिखाती है। इस बुक में यूपीएससी टॉपर्स की 21 फिलोसफीज, 21 लाइफ इक्वेशंस और साथ ही साथ यूपीएससी के लिए आप सभी को 21 जो ऐसी मिस्टेक हैं जो आपको नहीं करनी है यूपीएससी प्रिपरेशन के दौरान, जिनसे आपको बच के रहना है, वो आप सभी को इसमें मिलने वाली है। ये दिशा पब्लिकेशन की बुक है और लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखी है इस बुक की, और जाएं लिंक पर क्लिक करें और परचेज करें। काफ़ी अच्छी बुक है, आप सभी इसको परचेज जरूर करें।
और जितना भी है मतलब जो भी आपके क्वेश्चन है वैसे तो मैं इसमें वीडियो में कवर करूंगा, ठीक है। और इसके साथ साथ आप लोग पूछते हैं कि मोटिवेशन कहाँ से है, तो मोटिवेशन सबसे बड़ी बात है कि आप जब भी टारगेट कंप्लीट करोगे तो टारगेट कंप्लीट करने के बाद जो आपके अंदर प्राउड मूवमेंट होगा और आगे और पढ़ने का मतलब होगा, तो इसके बाद फिर क्या होगा पता है, आप अच्छे से कर सकते हो, सब कुछ अच्छे से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यही बात है। बाकी आप लोग क्या है, बस थोड़ा थोड़ा सो भी जाया करो साथ साथ, क्योंकि जब भी आपको अगर लगे कि हाँ नींद आ रही है या फिर पढ़ने में मन नहीं लग रहा, तो आप सो जाओगे ना तो काफ़ी अच्छा रहेगा। ऐसे मैं सो जाता हूँ जब भी मुझे लगता है कि हाँ मैं अपनी मतलब हो गया काम, ऐसे इससे ज़्यादा नहीं हो पाएगा, तो then फिर मैं सोने की कोशिश करता हूँ, बस थोड़ा सा सो जाऊँगा, नींद आने लग जाए तो। लेकिन हाँ थक जाओ तभी स्टडी को छोड़ो, उससे पहले स्टडी को मत छोड़ो। फोर्टी फाइव मिनट के टारगेट बनाओ, ठीक है। डेली एक घंटे के अंदर फोर्टी फाइव मिनट स्टडी करनी है, then fifteen minute आपको क्या करना है, फिफ्टीन मिनट आपको करना है भाई, सो मतलब आराम करना है थोड़ा, तो जिससे आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, यानी आपका शरीर भी मेंटेन रहे, ठीक है। सुबह डेली डेली भाई क्या है, उठो जल्दी से, लाइब्रेरी जाओ, और कंसिस्टेंसी अगर नहीं बन पा रही तो उसके लिए आप लाइब्रेरी ज्वाइन कर लो, काफ़ी अच्छा रहेगा, मतलब काफ़ी अच्छा बोल सकते हैं। और साथ में कुछ कुछ खाते रहो, जैसे मैं खाता रहता हूँ, ठीक है, जैसे बाहर चला गया तो कुछ खा लिया, ऐसे मतलब थोड़ा हेल्दी खाते रहना, ठीक है। मैं भी खाता हूँ वैसे, लेकिन फास्ट फूड पर ज़्यादा ध्यान दे देता हूँ कभी कभी, फिर मेरी तबीयत ख़राब हो जाती है। खैर कोई दिक्कत नहीं है, अब तो मैंने कम कर दिया, बिल्कुल ज़्यादा नहीं खा रहा मैं, ठीक है। तो आप लोग समझ के चलें इस बात को। Then आप लोग समझ सकते हैं कि आप लोग जो अच्छे से तैयारी करें, अच्छे से जब वो करोगे ना तो मतलब सब कुछ अच्छा होगा। कभी ऐसा मत सोचें कि मतलब मेरा कैसे होगा, इतने बड़े बड़े यूपीएससी एस्पिरेंट हैं वो तो नहीं निकाल पा रहे हैं, हम कैसे निकालेंगे। भाई तुम्हारी क्वालिटी है वो तुम्हारी डिपेंड करेगी ना, उनकी क्वालिटी क्या है वो जानते हैं, तुम्हारी क्वालिटी क्या है तुम जानते हो, तो तुमको अपने आप को अच्छे बनाना है ना। तो तो अपने आप को बेहतर बनाओ, ना कि दूसरों को बेहतर बनाने की कोशिश करो, क्योंकि दूसरा जो है वो है, लेकिन आपको अपने आप को चेंज कर सकते हो, किसी दूसरे में चेंज नहीं ला सकते हो। वो ये रियलिटी है कि आप अपने आप में चेंज ला सकते हो, लेकिन दूसरे में नहीं, ठीक है। तो ये सब करना है। Then आप लोग ये स्टडी को एक एंजॉय करके करें तो काफ़ी अच्छा रहेगा और आपका मन भी लगेगा। Then आप लोग समझ सकते हो। बाकी तो मैं आपको बता दिया हूँ कि सब कुछ तो बता ही दिया, बाकी आपकी कोई भी दिक्कत होती है तो आप लोगों ने कमेंट कर दो मेरे पास, तो मैं आपको बता दूंगा सब कुछ। और जब मैं कमेंट करोगे तो फिर मैं रिप्लाई तो नहीं दे पाऊँगा, लेकिन किसी वीडियो में फिर बता दूंगा, क्योंकि रिप्लाई तो मैं डायरेक्ट एकदम मतलब नहीं दे पाता हूँ, क्योंकि इसके लिए बहुत यार बोल सकता हूँ यार सॉरी, क्योंकि मैं यार नहीं कर पाता हूँ, क्योंकि टाइम उतना नहीं होता है। आप लोग ना कमेंट कर करके रह जाते हो, लेकिन मैं रिप्लाई नहीं कर पाता। किस वजह से नहीं कर पाता आप लोग जानते हो सब कुछ, ठीक है। क्योंकि सुबह आता हूँ, शाम को मैं लौटता हूँ यहाँ से लाइब्रेरी से, किसी किसी दिन ब्लॉग ही शूट करता हूँ कभी कभी, बस डेली कभी ब्लॉग शूट नहीं होता है मेरा, ठीक है। और वो एडिटिंग हो जाती है, बस वॉइस ओवर करनी होती है मुझे, इस वजह से कर लेता हूँ। अच्छा कौन संभालता है तो सब कुछ संभल जाता है, ठीक है। बाकी मैं ब्लॉगिंग क्यों करता हूँ, बहुत सारे लोग ऐसे बोलते हैं, तो ब्लॉगिंग के लिए क्या है, बस एक पार्ट टाइम मैं बोल सकते हैं, क्योंकि कहीं जॉब करता तो भी मेरा टाइम बर्बाद होता, तो ब्लॉगिंग कर रहा हूँ तो वो भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये बात होती है। बाकी आप लोग आ, आप लोग अच्छे से स्टडी करो, और जो भी आपका अगर कोई डाउट है तो आप लोग पूछ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है इस बात में, क्योंकि आप लोग पूछोगे तो मैं आपको जो है नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दिया करूँगा, ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है। बाकी आप लोग अच्छे से स्टडी करो, यानी कि अपने आप को बेहतर बनाने की कोशिश करो। जब बेहतर बनाओगे तो आप भी बेहतर बन पाओगे। Then किसी भी एग्जाम को क्रैक कर सकते हो आप, क्योंकि आपके पास वो क्षमता है जो कि आप किसी और के पास नहीं है। क्योंकि तो आप जो कर सकते हो वो कोई और नहीं कर सकता है, क्योंकि आपको जो ताकत ईश्वर ने दी है, जो ताकत आपको मिली है, वो ताकत आपके ही पास है, किसी और के पास नहीं है। ध्यान रखना इस बात को, क्योंकि आप जो कर सकते हो अपने आप में अगर विश्वास करते हो ना तो बहुत कुछ कर सकते हो आप, ठीक है। तो विश्वास करो अपने आप में, एक बिलीव रखो, ट्रस्ट रखो अपने आप पर। अगर विश्वास नहीं होगा तो दुनिया में आप किसी पर विश्वास नहीं कर सकते हो। इसीलिए कहता हूँ कि आप अपने आप पर विश्वास करो। ऐसे तो मैं अगर अपने आप पर विश्वास नहीं करूँगा तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि मैं सोचने लग जाऊँ यार मेरा एग्जाम क्लियर होगा नहीं होगा, क्या होगा नहीं होगा, ऐसा तो समझ सकते हो ना। आप अपने आप पर विश्वास करो, बिलीव करो और स्टडी करो, कंटिन्यू रखो बस। कोई कुछ कह रहा है उसके बात में मत आओ। और लोग तो कहते रहते हैं आप ज़िंदगी में कुछ बड़ा करोगे ना तो लोग बोलेंगे, चार लोग नहीं दस लोग बोलेंगे, लेकिन उनके ध्यान नहीं देना है। मैं अगर कुछ कर रहा हूँ, मैं यहाँ यूट्यूब कर रहा हूँ लेकिन पढ़ाई भी कर रहा हूँ, तो साथ में मेरे भी लोग बोलते हैं, चाहे बेशक मैं पैसा कमा रहा हूँ लेकिन अलग बात है वो, ठीक है। तो लोगों का काम है बोलना और आपका नाम काम है करना, तो आप करो और एकदम भाई बेस्ट ऑफ लक आप सभी के लिए। Then चलता हूँ लाइब्रेरी से, क्योंकि टाइम हो गया काफ़ी ज़्यादा, नाइट हो चुकी है, लाइब्रेरी से जा रहा हूँ बाहर और मेट्रो तब तक आने वाली है और आप सभी समझ सकते हो भाई लाइव मेट्रो आने वाली है। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और शेयर करना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।